नमस्कार दोस्तों, आप सभी का study for UPSC PCS में स्वागत है। दृष्टि ias के Bihar समग्र अवलोकन के तृतीय संस्करण बुक से Ancient History आज कंप्लीट हो जाएगा। Ancient History का लास्ट वीडियो होगा। आज हम गुप्त साम्राज्य से लेकर और पाल साम्राज्य तक ख़त्म कर देंगे। और सड़सठवीं bpsc री एग्जामिनेशन का जो डेट आया है अगस्त के लास्ट वीक में, उसके लिए अभी हम लोग पढ़ रहे हैं। और मिडेवल और मॉडर्न तो इससे पहले ही ख़त्म किया जा चुका है। एमसीक्यू भी साथ साथ चल रहा है चैनल पर, आप उसको देख सकते हैं जाके। डेली एमसीक्यू अपलोड होता है। आज देर हो गई है, नहीं तो आज अभी तक अपलोड हो गया रहता। ओके, चलिए शुरू करते हैं आज का लेक्चर। अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, आपको कंटेंट अच्छे ही मिलेंगे इस चैनल पर। गुप्त साम्राज्य, Ancient History में दो साम्राज्य हैं जो यूपीएससी और bpsc दोनों सारे एग्जाम में पूछे जाते हैं। एक है मौर्य और दूसरा है गुप्त। दोनों अद्भुत हैं अपने आप में ही। ओके, चलिए शुरू करते हैं। चौथी शताब्दी ईस्वी के प्रारंभ में भारत में कोई बड़ा संगठित राज्य अस्तित्व में नहीं था। यद्यपि कुषाण एवं शक शासकों का शासन चौथी सदी ईस्वी तक जारी रहा, लेकिन उनकी शक्ति काफ़ी कमजोर हो गई। कुषाण जब खत्म होंगे तब गुप्तों का उदय होता है। गुप्त जो थे वो कई सारे इतिहासकार वो क्या बोलते हैं कि गुप्त जो थे ये कुषाणों के सामंत थे, है ना। उसके बाद क्या दिया है कि ऐसी है राजनीतिक स्थिति में गुप्त राजवंश का उदय हुआ। कुषाणों के पतन के पश्चात उत्तर भारत में अनेक राजतंत्रों एवं गणतंत्रों का उदय हुआ। राजतंत्रों में कौन-कौन थे? गुप्त, नाग, अभीर, इक्ष्वाकु। और गणतंत्र में कौन-कौन थे? गणतंत्र भी कुछ-कुछ उदय हुए थे इसी समय में। अर्जुनायन, मालव, यौधेव, यौधेय और लिच्छवी। ओके, ये सभी गणतंत्र का फिर से उदय हो गया। कुषाणों के बाद लगभग चार शताब्दियों तक भारत का सामाजिक, धार्मिक, साहित्यिक, वैज्ञानिक और तकनीकी विकास होता रहा। स्वर्णिम युग रहा है ये भारत का, है ना। आगे पता चलेगा क्यों इसको स्वर्णिम काल भी कहा जाता है। कि मुख्यतः गुप्त सा-, राजाओं के शासनकाल से संबंधित है। गुप्त वंश का आरंभिक राज्य उत्तर प्रदेश और Bihar में था। आरंभिक कहाँ पर? यूपी और Bihar का भाग। संभवतः गुप्त शासकों के लिए Bihar की अपेक्षा उत्तर प्रदेश अधिक महत्व वाला प्रांत था, क्योंकि आरंभिक गुप्त मुद्राएं और अभिलेख मुख्यतः उत्तर प्रदेश में ही पाए गए। उत्तर प्रदेश का इलाहाबाद, पूर्वी पूर्वांचल का इलाका जो है, और उससे नीचे अगर आप जाएंगे तो म-, मध्य प्रदेश का कुछ इलाका पड़ता है, वहाँ पर गुप्तों का प्रारंभिक साम्राज्य था। गुप्त संभवतः वैश्य थे। इनके सरनेम्स इतिहासकारों ने सारे गु-, अ, जो वंश, वंश बनते हैं बड़े-बड़े साम्राज्य, उनके आपको पता है उनकी जाति को लेकर इतिहासकार काफ़ी ज़्यादा लड़ते झगड़ते हैं। तो इनके गुप्त सरनेम से उन्होंने क्या पता लगाया कि ये वैश्य थे। इस पर काफ़ी विवाद होता है, कोई क्षत्रिय बोलता है वैश्य होता है, अलग-अलग इतिहासकारों का अलग-अलग राय होती है, इसको मत याद रखना। सामान्य तौर पर वैश्य माना जाता है। कुषाणों के सामंत रहे थे। कुषाणों से प्राप्त सैन्य तकनीक और वैवाहिक संबंध ने गुप्त साम्राज्य के प्रसार एवं सुदृढ़ीकरण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। ये था एक इंट्रोडक्शन।
अब इतिहास के स्रोत क्या क्या मिलते हैं, गुप्तों के बारे में हमें कहाँ से पता चलता है? तो अब पता ही आपको इतिहास के स्रोत क्या क्या होते हैं। साहित्यिक स्रोत होता है, कुछ पुरातात्विक स्रोत होता है, विदेशी यात्री ने अगर कुछ बोला है तो उसके हमें पता चलता है। साहित्यिक स्रोत में अब फिर से आगे विशाखदत्त, इन्होंने मौर्यों पर कौन सी किताब लिखी है? मुद्रा राक्षस, ये नाटक है। उसी तरह से गुप्तों पर कौन सी लिखी है? देवी चंद्रगुप्तम। जो लोग मुझे फॉलो कर रहे हैं उनको मैंने ये बुक की कम से कम दसवीं बार नाम लिया होगा। आप इससे पहले के वीडियो जाके जरूर देखना। Ancient History हमेशा सीक्वेंस में देखनी चाहिए, कोई भी सब्जेक्ट, नहीं तो नहीं समझ में आएगा। रट के जाओगे तो bpsc नहीं होता है जल्दी। देवी चंद्रगुप्तम से गुप्त शासक रामगुप्त और चंद्रगुप्त द्वितीय के बारे में जानकारी मिलती है। इसके अलावा कालिदास की रचनाएं ऋतु संहार, कुमार संभवम, मेघदूतम, मालविका अग्निमित्रम, अभिज्ञान शकुंतलम तथा शूद्रक की मृच्छकटिकम, वात्सायन की कामसूत्र से भी गुप्त काल के बारे में जानकारी मिलती है। ओके, इतने सारे ये साहित्यिक स्रोत हैं और भी बहुत सारे ग्रंथ हैं। इस समय के साहित्य का स्वर्णिम युग में से एक रहा है ये। कालिदास इसी समय थे। पुरातात्विक स्रोत, पुरातात्विक स्रोत में अभिलेख, सिक्का, स्मारकों से गुप्त राजवंश के इतिहास का ज्ञान होता है। समुद्रगुप्त के प्रयाग प्रशस्ति अभिलेख से उसके बारे में जानकारी मिलती है। स्कंदगुप्त के भीतरी स्तंभ लेख से हूण आक्रमण के बारे में जानकारी मिलती है। किसका है भीतरी स्तंभ लेख? किसका है? हूण आक्रमण के जानकारी मिलती है। किसका है? स्कंदगुप्त का है। और समुद्रगुप्त का कौन सा है? प्रशस्ति का मतलब क्या होता है? प्रशंसा। इलाहाबाद का प्रशंसा का अभिलेख है इसका, समुद्रगुप्त का इलाहाबाद में, उससे जानकारी मिलती है समुद्रगुप्त के बारे में। उसके बाद है जबकि स्कंदगुप्त के जूनागढ़ अभिलेख से इसका भी पता है, ये रुद्रदामन का था ही, रुद्रदामन जूनागढ़ अभिलेख, जिस पर किसका किसका नाम आता है? चंद्रगुप्त मौर्य का नाम आता है, अशोक का नाम आता है, उसके बाद स्कंदगुप्त का नाम आता है, रुद्रदामन का नाम आता है। इस बात की जानकारी प्राप्त होती है। उसने सुदर्शन झील का पुनः निर्माण करवाया था। सुदर्शन झील की कहानी तो सब लोग सुन सुन के थक गए होंगे। गुप्तकालीन राजाओं के सोने, चांदी और तांबे के सिक्के प्राप्त हुए हैं। इस काल में सोने के सिक्कों को क्या कहा जाता था? दीनार कहा जाता था। सीधा सीधा यही पूछ लेगा bpsc, गुप्त काल में सोने के सिक्के को क्या कहा जाता था। चांदी के सिक्के को रूपक अथवा रूप्यक तथा तांबे के सिक्कों को मासक कहा जाता था। मासक का मतलब क्या होता था? तांबे का सिक्का। गुप्तकालीन स्वर्ण सिक्कों का सबसे बड़ा ढेर कहाँ से मिला है? राजस्थान प्रांत के बयाना से सिक्कों का ढेर पूरा मिला है। मंदिरों में तिगवा का विष्णु मंदिर जबलपुर मध्य प्रदेश में है। भूमरा का शिव मंदिर, आपको पता होगा कि मंदिर सबसे पहले कब बने हैं? गुप्त काल में ही सबसे पहला मंदिर का निर्माण हुआ है, है ना। तो ये सब प्राचीन मंदिर हैं, बिल्कुल साधारण से मंदिर देखेंगे आपको। भूमरा का शिव मंदिर सतना मध्य प्रदेश, नचना कुठारा का पार्वती मंदिर, भीतरगांव का मंदिर कानपुर उत्तर प्रदेश, देवगढ़ का दशावतार मंदिर ललितपुर यूपी में है और आदि विश्व विशेष उल्लेखनीय है। इन सब का नाम जरूर याद रखना, गुप्तकालीन मंदिर हैं। सबसे पहली बार मंदिर कब बने हैं भारत में? तो गुप्त काल में ही बने हैं। और मूर्ति पूजा सबसे पहली बार कब प्रचलित हुई है? तो कुषाण पीरियड में प्रचलित हुई है। महात्मा भगवान बुद्ध की मूर्ति पूजा हुई है। गुप्तकालीन स्मारक जैसे मंदिर, मूर्तियाँ, चैत्यगृह आदि से तात्कालिक कला और स्थापत्य की जानकारी मिलती है।
अजंता और बाघ की गुफाओं के कुछ चित्र भी गुप्तकालीन माने जाते हैं। अजंता की खूबसूरत खूबसूरत जो पेंटिंग्स देखी होंगी वो इसी समय का है। विदेशी यात्रियों का विवरण फाहियान इसी समय आया, ह्वेनसांग हर्ष के समय में आया गुप्त साम्राज्य के बाद, लेकिन उसने गुप्त साम्राज्य का जिक्र किया हुआ है। यह चीनी यात्री था, चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में भारत आया, इसने मध्य देश का वर्णन किया है, मध्य प्रदेश वगैरह का। ह्वेनसांग ने कुमार गुप्त प्रथम, बुधगुप्त, नरसिंह गुप्त, बलित्यादित्य आदि गुप्त शासकों का उल्लेख किया है। इसके विवरण से यह पता चलता है कुमार गुप्त ने नालंदा महाविहार का निर्माण करवाया था। नालंदा महाविहार का निर्माण किसने करवाया था? गुप्त शासक कुमार गुप्त ने। गुप्त राजवंश प्रारंभिक इतिहास, अब इनके प्रारंभिक इतिहास को शॉर्ट में देखते हैं, उसके बाद चलेंगे। मूल रूप से समुद्रगुप्त से पूछता है। समुद्रगुप्त महान विजेता। गुप्त राजवंश का स्थापना के संबंध में अधिका अधिकार अधिक इतिहासकार और मतभेद है, ठीक है, मतभेद रहने दो उनको। और दो मुहरें जिनमें एक के ऊपर संस्कृत में श्री गुप्त अंकित से प्रतीत होता है कि श्री गुप्त नामक व्यक्ति ने इस वंश की स्थापना की थी। अगर दिल्ली में आप गए हैं कुतुब मीनार तो वहाँ पर एक लौह स्तंभ लगा हुआ है जो गुप्त वंश का ही है और आज तक वो लौह स्तंभ वैसा का वैसा ही है। कितने सत्रह सौ साल लगभग में हो गए होंगे। अगला है कि गुप्त काल के प्रमुख शासक श्री गुप्त, गुप्त वंश का संस्थापक श्रीगुप्त था जिसने महाराज की उपाधि धारण की थी। इत सिंह के विवरण के अनुसार उसने मगध में एक मंदिर का निर्माण करवाया और मंदिर के खर्च के लिए 24 ग्राम द्राम ने दिया था। श्रीगुप्त के बाद उसका पुत्र घटोत्कच गुप्त वंश का शासक बना। स्कंदगुप्त की सुपिया के लेख, रीवा मध्य प्रदेश में है एक स्कंदगुप्त की सुपिया का लेख से भी गुप्तों के वंशावली घटोत्कच के समय से प्रारंभ मानी जाती है। इससे ज्ञात होता है गुप्तों का राजनीतिक इतिहास घटोत्कच के समय से ही प्रारंभ होता है। तो दो शासक हमने देख लिए, एक श्रीगुप्त जी आ गए और घटोत्कच आ गए। तो अगर पूछेगा गुप्त वंश का संस्थापक कौन था तो श्रीगुप्त आता है, और गुप्त वंश का वास्तविक संस्थापक कौन था तो चंद्रगुप्त प्रथम का नाम आता है। चंद्रगुप्त प्रथम, घटोत्कच के बाद चंद्रगुप्त प्रथम राजा बना जो गुप्त वंश का शक्तिशाली शासक था। चंद्रगुप्त प्रथम को गुप्त वंश का वास्तविक संस्थापक भी माना जाता है। ओके, गुप्त संवत जब शुरू हुआ था उसकी बात कर देते हैं यहाँ पर। चंद्रगुप्त प्रथम ने अपने शासन काल में एक नया संवत चलाया। प्रथम की बात हो रही है, चंद्रगुप्त प्रथम की बात हो रही है, समुद्रगुप्त के पिताजी की, जिसे गुप्त संवत कहा जाता है। यह संवत गुप्त सम्राटों के काल तक ही प्रचलित रहा। गुप्त संवत शक संवत के बीच 241 वर्षों का अंतर है। गुप्त संवत 319 ईस्वी शुरू होता है और शक संवत जो भारत सरकार भी मानती है अठहत्तर ईस्वी से शुरू होता है। अगला है चंद्रगुप्त प्रथम के राज्याभिषेक की तिथि 319 ईस्वी है। इसे गुप्त संवत का आरंभ माना जाता है। ओके, चंद्रगुप्त प्रथम ने, जिसका शासन पहले मगध के कुछ भागों तक सीमित था, अपने राज्य का विस्तार इलाहाबाद तक कर लिया। चंद्रगुप्त प्रथम ने महाराजा धीराज की उपाधि ग्रहण करके लिच्छवी राज्य की राजकुमारी कुमार देवी के साथ विवाह कर लिच्छवियों की सहायता से अपनी शक्ति बढ़ाई। इसीलिए समुद्रगुप्त ने क्या उपाधि धारण की थी? लिच्छवी दौहित्र, यानी कि लिच्छवी का, लिच्छवी मेरा मतलब नानी का घर है, इस तरह से उसने उपाधि धारण की थी समुद्रगुप्त ने। इसकी पुष्टि दो प्रमाणों से होती है। स्वर्ण सिक्के जिसमें चंद्रगुप्त कुमार देवी प्रकार यानी कि लिच्छवी प्रकार, राजा रानी प्रकार के विवाह प्रकार आदि के सिक्के जारी किए हैं चंद्रगुप्त प्रथम ने।
और दूसरा प्रमाण है कि समुद्रगुप्त के प्रयाग अभिलेख जिसमें उसे लिच्छवी दौहित्र कहा गया है, समझ रहे हो ना, लिच्छवी से उस समय संबंध मनाना बड़ी बात होती थी, इसीलिए इन्होंने इसको बड़ा चढ़ा कर दिखाया है। गुप्त वंश के शासकों में चंद्रगुप्त प्रथम पहला शासक था जिसने चांदी के सिक्के चलाए थे। समुद्रगुप्त का अपना उत्तराधिकारी बनने के बाद चंद्रगुप्त प्रथम ने संन्यास ग्रहण कर लिया था। जब समुद्रगुप्त उसका राजपाट संभाल लिया तो चंद्रगुप्त प्रथम ने संन्यास ले लिया था। समुद्रगुप्त महान शासक। चंद्रगुप्त प्रथम का उत्तराधिकारी समुद्रगुप्त हुआ जो 335 ईस्वी में राजगद्दी पर बैठा। उसने आर्यावर्त और दक्षिणावर्त के बारह बारह शासकों को पराजित किया। इसने पूरे भारत के शासकों को हरा दिया। इधर से गया जीतते हुए और इधर से ऊपर आया था, समझ रहे हो ना, पूर्वी तट से जीतते हुए नीचे तक गया और फिर पश्चिमी तट से जीतते हुए ऊपर तक आया था। आर्यावर्त का मतलब क्या होता है? आर्य जहाँ पर रहते हैं, यानी कि नॉर्थ का मैदान, नॉर्थ इंडिया का जो मैदान है अभी, उसको पूरा जीता इसने, पूरे भारत को जीत लिया था इसने। क्या दक्षिण में प्रत्यक्ष शासन गठित किया इसने? नहीं, दक्षिण के राजाओं को जीता और वहाँ पर उन्हीं को शासन करने दिया, उनको बोला कि बस आप कर भेजते रहना ऊपर, है ना। चंद्रगुप्त प्रथम का उत्तराधिकारी समुद्रगुप्त हुआ और इसको भारत का नेपोलियन भी कहा था, विंसेंट स्मिथ ने बोला था, जो कि गलत है, नेपोलियन बहुत पहले आया था ये। समुद्रगुप्त के दिग्विजय की जानकारी के स्रोत, क्वेश्चन में अगर पूछे कि भारत का नेपोलियन किसको कहा जाता है तो मार देना समुद्रगुप्त, हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं है। अगला है समुद्रगुप्त का दरबारी कवि हरिसेन प्रयाग प्रशस्ति लेख के सातवें श्लोक में समुद्रगुप्त के विजय अभियानों का उल्लेख करता है। तो चौथे श्लोक में चंद्रगुप्त प्रथम द्वारा समुद्रगुप्त को उत्तराधिकारी चुने जाने का उल्लेख है। ओके, प्रयाग प्रशस्ति में समुद्रगुप्त को एक महान विजेता और संपूर्ण पृथ्वी को विजय धारिन बंद करने वाला बताया गया। हरिसेन ने लिखा है प्रयाग प्रशस्ति, कौन था इनका दरबारी कवि? हरिसेन। ओके, और एक चीज़ याद रखना, प्रयाग मतलब स्तंभ है एक प्रयाग में जिस पर इसकी प्रशंसा करके एक लेख लिखा गया, उसी को प्रयाग प्रशस्ति बोलते हैं बार बार। कई लोगों को नहीं पता होगा इसलिए बता रहा हूँ। अशोक निर्मित यह स्तंभ मूलतः कौशाम्बी में स्थित है। अशोक का निर्मित है यह स्तंभ, जिसे अकबर ने इलाहाबाद में स्थापित करवाया था। इस स्तंभ पर जहांगीर और बीरबल का भी उल्लेख मिलता है। अशोक, समुद्रगुप्त, अकबर, बीरबल, जहांगीर, इन सब का जिक्र मिलता है एक ही स्तंभ लेख पर, प्रयागराज स्तंभ लेख, जिसको इलाहाबाद स्तंभ लेख भी कहा जाता है। ओके, प्रयाग प्रशस्ति में सर्वप्रथम भारतवर्ष का उल्लेख मिलता है, भारतवर्ष का उल्लेख मिलता है। अगले को पे चलते हैं कि एरन स्तंभ लेख, गया ताम्रफलक, नालंदा ताम्रफलक, ताम्र के भी लेख होते थे और स्तंभ भी होते थे जिसको शिलालेख भी कहा जाता है। मध्य प्रदेश के सागर जिले में स्थित एरन से प्राप्त एक लेख में समुद्रगुप्त को पृथु, राघव आदि राजाओं से बढ़कर दानी राजा बताया गया है। इस अभिलेख में उसकी पत्नी का नाम दत्त देवी अंकित है। ओके, चंद्रगुप्त द्वितीय की पत्नी प्रभावती गुप्त के पूना अभिलेख में समुद्रगुप्त के अनेक अश्वमेघ यज्ञ करने वाला कहा गया है। हालांकि प्रयाग प्रशस्ति में अश्वमेघ यज्ञ का वर्णन नहीं है। ओके, इसने अश्वमेघ प्रकार के एक सिक्के भी चलवाए थे, इसलिए भी माना जाता है कि इसने अश्वमेघ यज्ञ किया था समुद्रगुप्त ने। इसकी मुद्राएं अब दिखा देता हूं मैं। चूंकि ये भागवत संप्रदाय, भागवत धर्म यानी कि भगवान विष्णु को पूजते थे ये लोग, इसीलिए इनके आपको गरुड़ ज़्यादा दिखेंगे।
गरुड़ आपको ज़्यादा दिखेगा, इनके राजकीय चिन्ह पर गरुड़ होती थी। ओके, समुद्रगुप्त के हमें कुल छह मुद्राएं प्राप्त होती हैं। ये मुद्राएं उनके जीवन और कार्यों पर सुंदर प्रकाश डालती हैं। पहला है गरुड़ प्रकार। गरुड़ प्रकार की मुद्राएं समुद्रगुप्त के नागवंशीय राजाओं पर विजय का साक्ष्य प्रदान करती है। इन मुद्राओं में समुद्रगुप्त को सैकड़ों युद्धों को जीतने वाला बताया गया है। मुद्रा के पृष्ठभाग पर सिंहासनसीन देवी के साथ पराक्रम शब्द अंकित है। धनुर्धारी प्रकार है इसका। ओके, उसके बाद से परुष प्रकार है, अश्वमेघ प्रकार है। अभी मैंने बोला ना अश्वमेघ करते हुए इसको दिखाया गया है। व्याघ्र हनन प्रकार है, मतलब शेर का शिकार कर रहा है ये। ओके, और मकर वाहिनी गंगा और राजा समुद्रगुप्त उत्कीर्णित है इस पर। उसका से वीणा वादन प्रकार, यानी कि समुद्रगुप्त जो था वो संगीत प्रेमी भी था, है ना। वीणा बजाते हुए इसकी मूर्ति है एक उस पे सिक्के पर। सैन्य अभियान इसका देख लेते हैं। समुद्रगुप्त के महान सेनापति और कुशल योद्धा था। राजगद्दी पर बैठने उसने दिग्विजय की योजना बनाई। अपने विजय अभियानों के द्वारा उसने संपूर्ण उत्तरी भारत पर अपना प्रभुत्व स्थापित कर लिया था। आर्यावर्त का प्रथम और द्वितीय विजय अभियान, दक्षिणापथ की विजय, आठवीं के राजाओं के विजय उसके प्रमुख सैन्य अभियान थे। ये सारे उसके सैन्य अभियान है। क्या हमें याद रखना है? नहीं, हमें बस ये याद रखना है कि उत्तर भारत को भी जीता था उसने, जिसको आर्यावर्त बार बार कहा जाता है, और दक्षिण भारत को भी जीता था। दक्षिण भारत के राजाओं ने संघ बनाया था समुद्रगुप्त से लड़ने के लिए, लेकिन उसने सारे के सारे राजाओं को फिर भी हरा दिया था। अपनी दिग्विजय की प्रक्रिया में समुद्रगुप्त ने सर्वप्रथम उत्तर भारत के तीन शक्तियों को पराजित किया। किसको किसको? अच्युत्य, नागसेन और कोतकुलज शासकों को हराया था उसने। दक्षिणापथ के राज्यों में कुल बारह राज्य थे। कौशल, महाकांतर, कोरल, पिष्ठरपुर, कोट्टूर, एरनपल, कांची, अवमुक्त, वेगी, पालक और देवराष्ट्र और कुस्थलपुर। क्या हमें इनको याद रखना है? नहीं, नहीं याद रखना है। ओके, वेंगी का जो शासक था उसी ने बारह राजाओं का संघ बनाया था। समुद्रगुप्त ने दक्षिणापथ विजय के लिए तीन नीतियां अपनाई थी। कौन कौन सी तीन नीतियां अपनाई थी? प्रथम नीति थी उसका शत्रु पर अधिकार। प्रथम था ग्रहण, ग्रहण यानी कि शत्रु पर अधिकार करो। द्वितीय था मोक्ष, शत्रु को मुक्त कर दो। तृतीय था अनुग्रह, शत्रु को उसका राज्य लौटा देना। ये तीन तरीके की उसने कूटनीति अपनाई थी दक्षिण विजय के क्रम में। अब ओके, और वीडियो पसंद आ रहा हो तो लाइक जरूर करना और प्रीवियस वीडियो जरूर जाके देखना पहले, है ना, तब पूरी कहानी समझ में आएगी। दक्षिणापथ के अभियान से निवृत्त होने के पश्चात समुद्रगुप्त ने उत्तर भारत में पुनः एक युद्ध लड़ा। जब वो दक्षिण भारत लड़ने गया तो उत्तर भारत के कई शासकों ने फिर से क्या किया दिया, विद्रोह कर दिया कि हम तो नहीं मान रहे, तो फिर ऊपर आके इन सबको हराया, समझ रहे हो ना। और समुद्रगुप्त ने उत्तर भारत में पुनः एक युद्ध लड़ा जिसे आर्यावर्त का द्वितीय युद्ध कहा गया। आर्यावर्त के द्वितीय युद्ध में समुद्रगुप्त ने नौ राज्यों की विजय की थी। आर्यावर्त के द्वितीय युद्ध में राजा थे रुद्रदेव, मत्तिल, नागदत्त, चंद्रवर्मा, गणपति नाग, नागसेन, अच्युत, नंदी और बलवर्मा। इन सबको हराया था उसने फिर से समुद्रगुप्त। समुद्रगुप्त ने आठवीं राज्यों को अपना सेवक बनाया। फ्लीट के मतानुसार उत्तर प्रदेश के गाजीपुर जिले से लेकर मध्य प्रदेश के जबलपुर जिले तक के वन प्रदेश में सभी राज्य फैले हुए थे। ये सारे जिनको हराया दूसरी बार में उनकी बात कर रहा है।
सीमावर्ती राज्य भी समुद्रगुप्त को सभी प्रकार के कर देते थे, जिसमें समतट, डवाक, कामरूप, कुर्तरपुर, नेपाल आदि राज्य शामिल थे। ये सारे समुद्रगुप्त को कर पहुंचाते थे। समुद्रगुप्त ने कुछ विदेशी राज्यों से भी संबंध स्थापित किए थे, जिनमें कौन कौन सा था शामिल था? देवपुत्र सहिसानुसाही, शक, मुरुंड और सिंघल। सिंघल तो श्रीलंका हो गया, बाकी ये सब उस समय के अलग अलग देशों के नाम हैं। समुद्रगुप्त की विजय नीतियाँ जो हैं, कई बार आपको मेंस में अगर क्वेश्चन पूछता है तो वहाँ पर आपको ये लिखना पड़ेगा। आर्यावर्त राज्य प्रसवोद्धरण की नीति, ये उसने चलाया था कि मगध के आसपास के राज्यों को पराजित कर, देखो कहाँ का ये शासक था मूल रूप से, Bihar और यूपी का। तो इसने क्या किया कि हमारे पास के जो राज्य हैं हम तो उनको हरा के अपने मिला ही लेंगे, ओके। उसके बाद से क्या किया कि सर्व कर दान ज्ञाकरण प्रमागणन की नीति, यानी कि आप मुझे कर देते रहो, बाकी आप मुक्त रहो। परिचारीकृत सर्वाटविक राजस्व नीति, आटविक यानी कि जनजातीय राज्यों का सेवक बनने की नीति, जनजातीय राज्यों को सेवक बना लिया अपने राज्य का। ग्रहण मोक्षानुग्रह की नीति, दक्षिण भारत के बारह राजाओं के संघ को पराजित कर उन्हें अपना अपना राज्य सौंप दिया, बस एक निश्चित निश्चित मात्रा में उनको कर पहुंचाते रहना था। कन्योपायन, विदेशियों को पराजित कर उनके साथ वैवाहिक संबंध की नीति भी इसने अपनाई थी समुद्रगुप्त ने। तो इन चार में से आपको एक दो भी मिनिमम याद होने चाहिए। जब आपको पूछेगा bpsc मेंस में क्वेश्चन, जो कि पूछता है इस चैप्टर से बहुत सारे, तो आपको उसमें लिखना पड़ेगा। अपने विजय के पश्चात समुद्रगुप्त ने अश्वमेघ यज्ञ किया और अश्वमेघ पराक्रम की उपाधि धारण की थी। समुद्रगुप्त ने विशाल साम्राज्य की स्थापना की, जो उत्तर में हिमालय से दक्षिण में विंध्य पर्वत तथा पूर्व में बंगाल की खाड़ी से लेकर पश्चिम में पूर्वी मालवा तक विस्तृत था। कश्मीर, पश्चिमी पंजाब, पश्चिमी राजपुताना, सिंध तथा गुजरात को छोड़कर समस्त उत्तर भारत इसमें सम्मिलित हो गए थे। समझ रहे हो कितना बड़ा साम्राज्य था, कौन कौन सा सम्मिलित नहीं था, इसको जरूर आप लोग याद रखना, क्योंकि पूछ लेता है कि निम्न से कौन कौन सा गुप्त साम्राज्य के तहत सम्मिलित नहीं था। तो कश्मीर, पश्चिमी पंजाब, पश्चिमी राजपुताना, सिंध और गुजरात को छोड़कर समस्त उत्तर भारत इसके राज्य में शामिल था। समुद्र की विशेषताएं, समुद्र विजेता के साथ साथ कवि, संगीता, विद्या वगैरह सब ये था। कविराज की उपाधि भी धारण की थी उसने, बीना बजाते हुए उसकी हमने देखी सिक्के, बीना वादक वाला सिक्का। समुद्र ने व्याघ परम क्रमांक, अप्रतिरथ परम क्रमांक आदि उपाधियां धारण की थी। यूपीपीसीएस ने बहुत बार पूछा है कि परम क्रमांक की उपाधि किसने धारण की, तो समुद्रगुप्त का नाम आता है इसमें, पर क्रमांक, ओके। और व्याघ्रहनन पर क्रमांक भी इसी ने व्याघ्रहनन का मतलब क्या होता है, बाघ का शिकार करते हुए इसने अपनी जो सिक्के चलवाए हैं उसके बारे में बात कर रहा है। उसने प्रसिद्ध बौद्ध भिक्षु वसुबंधु को संरक्षण दिया था। ये क्वेश्चन एक बार bpsc ने पूछा है कि वसुबंधु को संरक्षण निम्न से किस शासक ने दिया था, किस साम्राज्य के शासक ने दिया था, तो गुप्त शासक समुद्रगुप्त ने दिया था।
अगला है समुद्रगुप्त ने से श्रीलंका के शासक, यहाँ पर थोड़ा ब्लर हो गया है, ओके, पीडीएफ आपको मिल जाएगा चैनल पर, तो मैं पढ़ देता हूँ अच्छे से, सुनना गौर से, समझ में आ जाएगा, ब्लर है तो, तो भी पता चल जाएगा। समुद्रगुप्त से श्रीलंका के शासक मेघवर्ण में ने क्या बोला, मेघवर्ण ने कि हमें गया में बौद्ध मठ बनाने की अनुमति दीजिए। समुद्रगुप्त से बोला श्रीलंका के शासक ने, जिसकी अनुमति दे दी उसने, जो कालांतर विशाल बौद्ध विहार के रूप में विकसित किया था मेघवर्ण के ने, ओके। ताम्रपत्र में समुद्रगुप्त को परम भागवत की उपाधि मिली है। इसको जरूर याद रखना कि परम भागवत की उपाधि किसने धारण की थी। तो भागवत धर्म मैंने वो पहले ही बोला कि ये लोग विष्णु भगवान के पूजक थे, गुप्त साम्राज्य जो था शुद्ध रूप से विष्णु के पूजक थे, इसलिए भागवत का भी उसने उपाधि धारण किया था, परम भागवत की उपाधि। पर क्रमांक, परम भागवत, इन सब की उपाधि धारण की। कहीं कहीं पर पर क्रमांक की उपाधि के लिए चंद्रगुप्त द्वितीय का भी नाम आता है, ओके, जिसको विक्रमादित्य बोलते हैं। अगला वही है गुप्ता, गुप्त वंशावली में समुद्रगुप्त पश्चात चंद्रगुप्त द्वितीय का नाम उल्लेखनीय है, परंतु दोनों शासकों के बीच रामगुप्त नामक एक दुर्बल शासक के अस्तित्व का भी प्रमाण मिलता है। विशाख दत्त द्वारा रचित देवी चंद्रगुप्त नाटक से पता चलता है कि समुद्रगुप्त के बाद रामगुप्त गद्दी पर बैठा, वह शकों से पराजित हो गया तथा उन्हें अपनी पत्नी ध्रुवदेवी तेरने को तैयार हो गया। ध्रुवदेवी रामगुप्त की पत्नी थी, वो हार गया पहले शकों से और जाके शकों को अपनी पत्नी दे रहा था, तो चंद्रगुप्त ने क्या किया, रामगुप्त की ही हत्या कर दी और जाके फिर शकों को भी हराया है उसने। रामगुप्त का छोटा भाई चंद्रगुप्त द्वितीय था, उसने शकों को पराजित कर रामगुप्त की विधवा से शादी विवाह कर लिया। दिल्ली में कुतुब मीनार के पास खड़े एक लौह स्तंभ आपको देखा देखना होगा, आपको वहाँ पर जाके या देखना, मेहरौली का लौह स्तंभ जिसको कहा जाता है, खुदे हुए अभिलेख में चंद्र नामक राजा की कीर्ति का वर्णन किया गया है, जिसकी पहचान चंद्रगुप्त द्वितीय से की गई है। उदयगिरी गुहा अभिलेख में भी चंद्रगुप्त द्वितीय की विजयों का उल्लेख है। दिल्ली का जो लौह स्तंभ है वो 99.9% शुद्ध लोहे का बना है, इसलिए आज तक उसमें जंग नहीं लगा है, अभी भी वैसे ही खड़ा है वो। उसके शासनकाल में कालक्रम की दृष्टि से मथुरा का स्तंभ लेख पहला प्रमाणिक गुप्त लेख है। मथुरा का स्तंभ लेख किसका है? चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य का, जिसमें तिथि का उल्लेख हुआ है। वैवाहिक संबंध तथा साम्राज्य विस्तार, ये भी अपने पिता के समान ही था, बहुत बड़ा पराक्रमी। चंद्रगुप्त द्वितीय ने वैवाहिक संबंध और विजय दोनों तरह से साम्राज्य की सीमा का विस्तार किया। उसे नाग राजकुमारी कुबेर नाग के साथ विवाह कर नागवंश के साथ वैवाहिक संबंध स्थापित किए और बाद में अपनी पुत्री प्रभावती का विवाह वाकाटक वंश के राजा रुद्रसेन द्वितीय के साथ किया। उसने अपने पुत्र कुमारगुप्त प्रथम का विवाह कदम्ब शासक काकुर्तिस्य वर्मन के पुत्र से किया था। अब जब इसकी बेटी प्रभावती का विवाह हो गया वाकाटकों से, तब ये वाकाटक और गुप्त मिलकर किनको हराएंगे? अभी मैंने बोला ना, शकों को पराजित करेंगे। ये शकों को बिल्कुल ख़त्म ही कर देता है भारत से। वैवाहिक संबंध के फलस्वरूप मध्य भारत में स्थित वाकाटक राज्य पर अप्रत्यक्ष रूप से अपना प्रभाव जमा कर चंद्रगुप्त द्वितीय ने पश्चिमी मालवा और गुजरात पर भी प्रभुत्व स्थापित कर लिया। उसी इलाके में थे शकों का भी शासन, उज्जैन के आसपास।
इस विजय से चंद्रगुप्त द्वितीय को पश्चिमी समुद्र तट मिल गया, जो व्यापार वाणिज्य के लिए प्रसिद्ध था। इससे मालवा और उसका मुख्य नगर उज्जैन भी समृद्ध हो गया था। उज्जैनी को उसने द्वितीय राजधानी बनाया, जो कि पहली राजधानी क्या थी? पाटलिपुत्र थी। तो ये पूछ सकता है कि समुद्रगुप्त ने द्वितीय राजधानी गुप्त राजवंश का किसको बनाया था? तो उज्जैन को बनाया था। चंद्रगुप्त द्वितीय एवं शक, अभी मैंने बताया कि चंद्रगुप्त द्वितीय ने उज्जैन के अंतिम शक शासक रुद्र सिंह तृतीय को पराजित किया और संभावित शकों पर विजय के उपरांत ही चंद्रगुप्त ने विक्रमादित्य की उपाधि धारण की थी। और विक्रमादित्य का अर्थ होता है पराक्रम, पराक्रम का सूर्य। विक्रमादित्य का मतलब क्या होता है? पराक्रम करने वाला सूर्य। भारतीय अनुस्मृतियाँ उसे साकरी शकों का विजेता के रूप में स्मरण करती है। शकों का विजेता कहा जाता है चंद्रगुप्त द्वितीय को। चंद्रगुप्त द्वितीय ने शकों पर विजय के उपलक्ष्य में मालवा क्षेत्र में व्याघ्र शैली के चांदी के सिक्के चलाए थे। व्याघ्र शैली के चांदी के सिक्के मालवा के क्षेत्र में चलाए थे। ये पूछा है एक बार कि चंद्रगुप्त द्वितीय ने शकों के विजय के बाद किस प्रकार के सिक्के चलाए थे। जैसे विवाह के बाद समुद्रगुप्त ने क्या चलाए थे? राजा रानी प्रकार के सिक्के चलाए थे। उसी तरह से चंद्रगुप्त द्वितीय ने क्या चलाया? तो व्याघ्र प्रकार के सिक्के चलाए। कि उसके अन्य नाम और उपाधियां क्या थी? अन्य नाम देवगुप्त, देवराज, देवश्री, उपाधियां विक्रमांक, विक्रमादित्य, परम भागवत। परम भागवत की उपाधि इसने भी धारण की थी। कला और साहित्य। चंद्रगुप्त द्वितीय के शासन का स्मरण युद्धों के कारण नहीं बल्कि कला और साहित्य के प्रति उसके अगाध अनुराग के कारण किया जाता है। उसके दरबार में नौ विद्वानों की एक मंडली निवास करती थी जिसे नवरत्न कहा गया है। इसमें कालिदास, धन्वंतरी, क्षपणक, अमर सिंह, शंकु, बेताल भट्ट, घटकपर्ण, वाराहमिहिर, वररुचि जैसे विद्वान थे। इतने बड़े बड़े विद्वान। उसके शासनकाल में ही फाहियान भारत आया था। फाहियान का यात्रा विवरण है यहाँ पर छोटा सा। फाहियान चीन, मध्य एशिया, पेशावर के मार्ग से भारत आया था। मतलब ऐसे घूम के भारत आया था। यहाँ तक भारत है ना, ऐसे घूम के आया था। पाकिस्तान भी उस समय हमारा ही हिस्सा था। और 414 में वो फिर लौट गया था। श्रीलंका पूर्वी द्वीप होते हुए, और वापस कैसे गया? श्रीलंका से इंडोनेशिया होते हुए चीन गया था। ब्राह्मण देश, मध्य देश ब्राह्मणों का देश था। यहाँ के लोग सुखी संपन्न थे, लोग मृत्युदंड नहीं दिया जाता, ये बोला केवल आर्थिक दंड लगाया जाता था। मध्य देश के लोग किसी जीवित प्राणी की हत्या नहीं करते थे, मांस मदिरा नहीं खाते थे, ऐसा उसने बोला है कि चंडाल अपवाद थे, चंडाल खाते थे मांस मदिरा। मध्य देश के लोग क्रय विक्रय में कौड़ियों का प्रयोग करते थे। कौड़ी देखा होगा, गांव घर के लोगों तो देखा ही होगा। फाहियान ने पवित्र बौद्ध संस्था की यात्राएं की हैं। संकिसा तथा श्रावस्ती में उसके अनेक स्मारक तथा भिक्षु देखे। पाटलिपुत्र में अशोक का राजमहल देखा है ना, तथा उसने इतना प्रभावित हुआ कि उसने बोला कि इसको इंसान नहीं बना सकता, इसको देवताओं ने बनाया होगा। और किसका बना हुआ था? ये लकड़ी का बना हुआ था।
उसने नालंदा, राजगिरी, बोधगया, वैशाली, श्रावस्ती, कपिलवस्तु की भी यात्राएं की। इन सब जगहों पर कौन गए हैं? भगवान बुद्ध घूमे हैं, याद रखना। चीनी ग्रंथों में भारत को यिंतु कहा गया है। चीनी ग्रंथों में भारत को क्या कहा गया है? यिंतु। ओके। चंद्रगुप्त द्वितीय के समय पाटलिपुत्र, उज्जैन विद्या के प्रमुख केंद्र थे। दोनों उसकी राजधानी थी और दोनों विद्या के ही केंद्र थे। चंद्रगुप्त द्वितीय का सचिव वीरसेन शैव धर्मानुयायी था और सेनापति अमक्रामक बौद्ध अनुयायी था। खुद क्या था वो? खुद भागवत धर्म का पालन करता था। समझ रहे हो ना? चंद्रगुप्त द्वितीय का काल ब्राह्मण धर्म के चरमोत्कर्ष का काल था। अगला है कि कुमार गुप्त प्रथम और महेंद्रादित्य। ब्राह्मण धर्म का मतलब हिंदू धर्म की बात कर रहे हैं। ब्राह्मण धर्म गलत शब्द इतिहास में यूज किया जाता है। कुमारगुप्त प्रथम या महेंद्रादित्य। चंद्र द्वितीय का उत्तराधिकारी उसका पुत्र कुमारगुप्त हुआ, परंतु कुमारगुप्त के पूर्व एक और शासक का नाम आता है। वह शासक ध्रुव देवी रामगुप्त की पत्नी का पुत्र गोविंद गुप्त था। यह एक विवादास्पद विषय है। तो डायरेक्ट हम किस पे चलेंगे? डायरेक्ट हम चलते हैं कुमारगुप्त पर। कुमारगुप्त के बिलसर अभिलेख, मंदसौर के अभिलेख, कर्मांदक अभिलेख आदि उसके शासनकाल के बारे में जानकारी मिलती है। कुमारगुप्त प्रथम का समय का सर्वाधिक गुप्तकालीन अभिलेख प्राप्त हुए हैं। सबसे ज़्यादा अभिलेख किसके बारे में प्राप्त हुआ है? कुमारगुप्त प्रथम के बारे में मिला है। उसके सुव्यवस्थित शासन का वर्णन उसके मंदसौर अभिलेख से मिलता है। मंदसौर से इसका मिलता है कुमारगुप्त का, और भीतरी स्तंभ से स्कंदगुप्त की जानकारी मिलती है। ओके, अगला है कि यह अभिलेख एक प्रशस्ति के रूप में है जिसकी रचना वत्स भट्टी ने की है। मंदसौर अभिलेख किसने लिखा है? वत्स भट्टी ने। और इलाहाबाद स्तंभ लेख हरिसेन ने लिखा है। सिक्के, मध्य भारत में रजत सिक्के का प्रचलन इसी के काल में हुआ। कुमारगुप्त ने मुद्राओं पर गरुड़ के स्थान पर मयूर की आकृति उत्कीर्णित करवाई है। इस प्रकार की मयूर किनका होता है? भगवान कार्तिकेय का होता है। इसी प्रकार की मुद्रा के मुख्य भाग पर मयूर को खिलाते हुए राजा की आकृति और पृष्ठ भाग पर आसीन कार्तिकेय की आकृति उत्कीर्णित है। अभी मैंने बताया कुमारगुप्त के सिक्कों से पता चलता है कि उसने अश्वमेघ यज्ञ किया था। उपाधियां क्या क्या थी? कुमारगुप्त ने महेंद्रादित्य, श्री महेंद्र, महेंद्र अश्वमेघ आदि उपाधियां धारण की। अन्य विशेषता पढ़ लेते हैं इसके बारे में कि कुमारगुप्त प्रथम के अंतिम दिनों में पुष्यमित्र नामक जातियों ने आक्रमण किया था। पुष्यमित्र नामक स्कंदगुप्त पुष्यमित्रों को पराजित करने में सफल रहा था। कुमारगुप्त प्रथम ने नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना करवाई। नालंदा विश्वविद्यालय को ऑक्सफोर्ड ऑफ महायान कहा जाता था। ऑक्सफोर्ड का जन्म बहुत बाद में हुआ है। नालंदा को बस नालंदा विश्वविद्यालय कहा जाता था। महायान शाखा का अध्ययन का केंद्र था। हमारी आदत है हर अच्छी चीज़ को पश्चिम से जोड़ कर देखने की, गुलामों वाली आदत। स्कंदगुप्त क्रमादित्य, कुमारगुप्त का उत्तराधिकारी स्कंदगुप्त हुआ। भीतरी स्तंभ लेख के अनुसार प्रथम हुन आक्रमण इसी समय हुआ था। जूनागढ़ अभिलेख के अनुसार स्कंदगुप्त ने हुनों के आक्रमण को विफल कर दिया। जूनागढ़ अभिलेख में हुनों को मलेच्छ कहा गया है। ओके, स्कंदगुप्त ने हुनों को हराया था, लेकिन गुप्त साम्राज्य इस कारण से कमजोर हो गया था। हुन हुन राज्य फारस से खेतान तक फैला हुआ था, जिसकी मुख्य राजधानी अफगानिस्तान में बामियान में थी। बामियान की बुद्ध की मूर्ति याद होगा, जिसको तालिबान ने तोड़ दिया था।
प्रथम हुन आक्रमण खुशनवाज के नेतृत्व में स्कंदगुप्त के समय में हुआ था। इस खुशनवाज का नाम जरूर याद रखना, स्कंदगुप्त के समय में हुन आक्रमणकारी था। तोरमन और मिहिरकुल प्रसिद्ध हुन शासक हुए हैं, इन दोनों का नाम सुना होगा आपने। मिहिरकुल को बौद्ध धर्म से घृणा करने वाला और मूर्ति भंजक कहा जाता है, जिसको आजकल बुत परस्त, मूर्ति भंजक कहते हैं। ओके, मूर्ति भंजक, मूर्ति भंजक का मतलब मूर्ति तोड़ने वाला, बुत परस्त का मतलब होता है मूर्ति की पूजा करने वाला। तो ये चीज़ था। ओके, ये हुनों के बारे में था। मिहिरकुल को क्या कहा जाता है? बौद्ध धर्म से घृणा करने वाला, मूर्ति तोड़ने वाला। जूनागढ़ अभिलेख के अनुसार स्कंदगुप्त ने सुदर्शन झील के पुनरुद्धार का कार्य सौराष्ट्र के गवर्नर पर्णदत्त के पुत्र चक्रपालित को सौंपा था। उसने झील के किनारे के विष्णु मंदिर का भी निर्माण करवाया था। पुष्यमित्र वैश्य चंद्रगुप्त मौर्य के समय, तुषास्प अशोक के समय और सुविशाख रुद्रदामन के समय ये तीनों सुदर्शन झील से संबंधित हैं। अभी मैंने बताया था रुद्रदामन वगैरह का जूनागढ़ अभिलेख जो है उसमें कितने सारे लोगों का आता है नाम एक ही के लिए, सुदर्शन झील के पुनः निर्माण के लिए। ओके, ह्वेनसांग ने नालंदा संघाराम को बनवाने वाले शासकों में शक्रादित्य का नाम का उल्लेख किया है, जिससे स्कंदगुप्त द्वारा नालंदा संघाराम को सहायता देने का प्रमाण मिलता है। शक्रादित्य स्कंदगुप्त का ही नाम था एक अलग। स्कंदगुप्त ने वृषभ शैली के नए सिक्के जारी किए थे, जिस पर वृषभ का अंकित किया हुआ था। स्कंदगुप्त ने चार सौ छियासठ में चीनी सम्राट सांग के दरबार में एक राजदूत भेजा था। अन्य शासक भी कुछ कुछ हुए हैं, ये उनके नाम रहे, इससे नहीं पूछा जाता है अक्सर। और नरसिंह गुप्त ने हुन नरेश मिहिरकुल को पराजित किया था, ये जरूर याद रखना। भानुगुप्त के एरन अभिलेख से सती प्रथा का पहला अभिलेख मिलता है। एरन अभिलेख जरूर याद रखना, गुप्त शासक का है और इससे पहली बार सती प्रथा का हमें प्रमाण मिलता है एरन अभिलेख से, पाँच सौ दस ईस्वी का है। विष्णुगुप्त तृतीय गुप्त साम्राज्य का अंतिम शासक था। गुप्त साम्राज्य का अंतिम शासक कौन था? विष्णुगुप्त तृतीय था। गुप्तों के पतन के साथ नए राजवंशों का उदय हुआ। उनमें बल्लभी के मैत्रक, कन्नौज के मौखरी, थानेश्वर के पुष्यभूति वंश आदि प्रमुख थे। गुप्त शासन का पाँच सौ पचास तक जारी रहा, परंतु पतन होती शक्ति का कोई महत्व नहीं रह गया था। ओके, गुप्तकालीन प्रशासन और कला संस्कृति, इनसे सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, क्योंकि इनका कला संस्कृति बड़ा ही महान था, आपने देखा ही ऊपर। गुप्तकालीन प्रशासन, गुप्तकालीन शासकों ने एक विशाल साम्राज्य का निर्माण किया, ये सब तो आपको पता ही है, इंट्रोडक्शन है। राजा या सम्राट होता था सबसे ऊपर, उसके बाद मंत्रिपरिषद होगा। गुप्तकालीन प्रशासन के शीर्ष पर राजा, गुप्तकालीन राजाओं के द्वारा भारी भरकम उपाधियां धारण करते थे। क्यों? क्योंकि इस समय सामंत बनने लग गए थे। अब राजा के अंदर दस और छोटे छोटे राजा राज कर रहे हैं, तो वो अगर महाराजा की उपाधि धारण करेंगे तो ये कम से कम महाराजा धीराज, परम भट्टारक, परम भागवत वगैरह सब तो नाम धारण करेंगे ही ना, खुद को बड़ा दिखाने के लिए। तो महाराजा धीराज, परम भट्टारक आदि की उपाधि धारण करते थे। राजा का यह कर्तव्य होता था कि वो युद्ध और शांति के समय में राज्य की नीति को सुनिश्चित करे। किसी भी आक्रमण से जनता की सुरक्षा करना राजा का कर्तव्य होता था। ये तब भी था, आज भी है। गुप्त काल में राजा ही सर्वोच्च न्यायाधीश होता था, अतः वह न्याय प्रशासन की देखभाल धार्मिक नीतियों और रीतियों के अनुरूप ही करता था। इस काल में शासन व्यवस्था राजतंत्रात्मक और वंशानुगत थी, लेकिन ज्येष्ठाधिकार जैसे तत्व कम ही दिखाई पड़ते थे।
मंत्रिपरिषद और दूसरे अधिकारीगण, कमानदक एवं कालिदास दोनों ने मंत्रिमंडल या मंत्रिपरिषद का उल्लेख किया है। गुप्त काल में मंत्रियों का चयन राजा द्वारा उसकी व्यक्तिगत योग्यता के आधार पर राजकुमार, सामंत तथा उच्च अधिकारियों में से किया जाता था। व्यक्तिगत योग्यता, योग्यता देखा जाता था, है ना, इसको याद रखना। आगे क्या है कि सबसे बड़े अधिकारी कुमार मात्य होते थे। राजा उन्हें अपने प्रांत में नियुक्त करता था। कुमार मात्य आज का क्या हो गया, आईएएस अधिकारी की तरह हो गया, है ना। और वे नगद वेतन पाते थे। कुमार मात्य प्रांतीय पदाधिकारी होते थे जो स्थानीय प्रशासन तथा केंद्र के बीच में कड़ी का काम करते थे। आज भी तो यही काम होता है ना। गुप्त शासक मंत्रियों से सलाह लिया करते थे और सभी महत्वपूर्ण मामलों पर अपने अधिकारियों को लिखित आदेश या संदेश जारी करते थे। अब कुछ विभाग हैं, उनके नाम हैं। महाबालाधिकृत अथवा महासेनापति, ये सेनापति कहा जाता था इसको। महादंडनायक न्यायाधीश होते थे। संधि विग्रहिका युद्ध और शांति का मंत्री होता था ये। दंडपासिक पुलिस विभाग का सर्वोच्च अधिकारी को दंडपासिक कहा जाता था। विनय स्थिति स्थापक का मतलब क्या होगा? शिक्षा और धर्म संबंधी अधिकारी को विनय स्थिति स्थापक कहा जाता था। भंडा भंडागाराधिकृत मतलब राजकोष का अधिकार, भंडार भंडार का अधिकृत अधिकारी। महाक्षपटलिक लेखा विभाग का सर्वोच्च अधिकारी। महाप्रतिहार राजप्रसाद से संबंधित विषयों की देखरेख करने वाला अधिकारी। अगर bpsc को क्वेश्चन टफ पूछना होगा, जो सड़सठवीं bpsc एग्जामिनेशन टफ ही आएगा, देख लेना, नहीं आए तो बता देना, तो इस तरह के क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है। ये यूपीएससी का फेवरेट टॉपिक रहा है पूछने का, यूपीएससी से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछती है। हरिसेन समुद्रगुप्त का संधि विग्रही करता था, पता है ये आपको, ये इसने प्रयाग प्रशस्ति लिखा है समुद्रगुप्त के लिए, और ये युद्ध और शांति का मंत्री भी था। वीरसेन चंद्रगुप्त द्वितीय का संधि विग्रही का था। शिखर स्वामी चंद्रगुप्त द्वितीय का मंत्री था। पृथ्वीसेन कुमारगुप्त का मंत्री था। पर्णदत्त और चक्रपालिक स्कंदगुप्त का मंत्री था। गुप्त काल के प्रमुख अधिकारी का नाम दिया हुआ है ये। इसको अगर आपको याद करना हो याद कर लेना। पीडीएफ तो आपको study for UPSC PCS channel पर टेलीग्राम पर मिल जाएगा आपको, अपलोड हो चुका है एक्चुअली में, आप वहाँ से भी जाके देख सकते हो, अपलोड कर दिया है मैंने ये पीडीएफ। गुप्त काल में एक अधिकारी एक साथ अनेक पद ग्रहण करता था। इसी काल, इस काल से, से पद वंशानुगत होने लग गए थे। धीरे धीरे पद वंशानुगत होने शुरू हो गए थे और भारत में शक्तियों का पतन शुरू हो जाएगा। इसके बाद गुप्त काल के बाद कोई बड़ा साम्राज्य नहीं बनेगा। तो हर्षवर्धन थोड़ा छोटा सा एक बनाता है जरूर, लेकिन उस समय भी अलग अलग शासक थे। और बस यही है। कर्मान कर्म दंडा अभिलेख है, उससे क्या पता चलता है कि वंशानुगत होने लग गया था पद। प्रांत, जिला और स्थानीय ग्राम शासन। शासकीय सुविधा के लिए संपूर्ण साम्राज्य को राष्ट्रों या भुक्तियों में विभाजित किया गया था। गुप्तकालीन अभिलेखों में कुछ भुक्तियों के नाम मिलते हैं, जैसे बंगाल में सुटवर्धन भुक्ति था, जिसके अंतर्गत उत्तरी बंगाल का क्षेत्र आता था। प्रांत या भुक्ति को पुनः जिलों में प्रवेश या विषयों में बांटा गया था। देखो किसको बांटा गया, राष्ट्र को बांटा गया भुक्ति में। भुक्ति को किसमें बांटा जाएगा, प्रांत या जिला में, है ना।
और जिसका प्रधान विषयपति कहलाता था, कुमार मात्य। अभी मैंने बोला ना, अभी जिला का प्रधान कौन कहलाता है, डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट होता है ना, इसको क्या कहा जाता था उस समय, कुमार मात्य, आईएएस अधिकारी। जिला स्तर पर एक जिला परिषद होती थी जिसे विषय परिषद कहा जाता था। इस तरह प्रत्येक नगर में एक नगर परिषद होती थी जिसमें क्षेत्रीय व्यवसायिक समूह की प्रधानता होती थी। व्यवसायिक समूह मिलकर एक छोटा सा अपना परिषद भी बनाते थे जो जिला चलाने में भी सहयोग करता था और व्यापार चलाने में भी। इस इस परिषद में कौन कौन शामिल होते थे? नगर सृष्टि, नगर श्रेणियों का प्रधान। श्रेणी का मतलब क्या होता है? व्यापारिक संगठन का प्रधान। सार्थवाह व्यापारियों का प्रधान, वो संगठन का प्रधान था। प्रथम कुली कारीगर समुदाय का प्रधान। प्रथम कायस्थ लिपिकों का प्रधान। कायस्थ जो जाति आप लोग सुनते होंगे Bihar में, ओके, तो ये इसी समय आया है। पहली बार गुप्तों के समय में ही कायस्थ जाति का पता चलता है, जो लिपिक का काम करते थे, मुख्य रूप से किरानी का काम करते थे, मुंशी का काम करते थे। प्रशासन की सबसे छोटी इकाई ग्राम थी, जिसका प्रशासन ग्राम सभा द्वारा चलाया जाता था। ग्राम सभा का कार्य ग्राम की सुरक्षा व्यवस्था करना, निर्माण करना, राजस्व एकत्रित करना था। ग्राम सभा को मध्य भारत में पचमंडली तथा Bihar में ग्राम जनपद कहा जाता था। ग्राम प्रशासन का सर्वोच्च अधिकारी ग्रामिकी, गणपति या महत्तर होता था। उसकी सहायता के लिए ग्राम पंचायत होती थी, जो अपने अधिकार क्षेत्र में पूर्णतः स्वतंत्र होती थी। न्याय व्यवस्था, गुप्त काल में न्यायालय चार वर्गों में विभाजित था। राजा का न्यायालय, पुग, श्रेणी, कुल। राजा सर्वोच्च न्यायाधीश होता था। न्यायाधीश को दंडनायक, महादंडानायक, सर्वदंडानायक कहा जाता था। गुप्त काल में न्याय का सर्वोच्च अधिकारी राजा के पास था और पहली बार स्पष्ट तौर पर दीवानी और फौजदारी मामलों का परिभाषित इसी समय किया गया। दीवानी और फौजदारी मामलों को परिभाषित स्पष्ट रूप से गुप्त काल में ही हुआ है। मृच्छकटिकम, ये एक कहानी है। मृच्छकटिकम में नगर को न्यायालय को अधिकरण मंडप और न्यायाधीश को अधिकारनिक कहा गया है। क्या कहा गया है? नगर के न्यायालय को क्या कहा गया है? अधिकरण मंडप। और न्यायाधीश को क्या कहा जाता था? अधिकारनिक। सैन्य व्यवस्था, सैन्य व्यवस्था का प्रशासन का मुख्य कौन होगा? तो सेनापति होगा हमेशा की तरह, ओके। और जिसका सर्वोच्च अधिकारी महाबालाधिकृत, ये सेनापति का ही नाम है। गुप्त काल में राजा के पास अस्थायी सेना थी। सेना के चार प्रमुख अंग थे, कौन कौन से? जैसे आज होती है ना नेवी, एयरफोर्स और आर्मी, वैसे ही उस समय कौन कौन सी थी? पैदल चलने वाली सेना, उसके बाद से रथ चलने वाली सेना, अश्व वाली सेना और गज सेना, हाथी सेना। साधारण सैनिकों को क्या कहा जाता था? चाट। पुलिस विभाग के पदाधिकारियों के ऊपरी दस दशापाराधिक और चौरोद्वारनिक और दंडपाशिक अंगरक्षक आदि प्रमुख पद थे। ये सब पुलिस विभाग के अलग अलग पद हैं, जैसे आज होता है ना IG, DIG, SP, DYSP, SSP अलग अलग, उसी समय इस इसी तरह के होते थे। गुप्तचर कर्मचारियों को दूत तथा पुलिस कर्मचारियों को भट्ट या भाट कहा जाता था।
इनको टर्मिनोलॉजी जरूर याद रखना, गुप्तकालीन प्रशासन पूछेगा तो आपको ये सब लिखना पड़ेगा, है ना, तभी क्वेश्चन में आंसर मिलेगा आपको और नंबर मिलेगा। रण भंडागारिक क्या करता था आपको पता ही है, भंडा भंडार मैंने याद करवाया था ऊपर। तो ये क्या करेगा, तो ये रसद की व्यवस्था करेगा। जब सेना जाएगी या कोई भी अधिकारी जाएंगे उनका व्यवस्था करने वाला, रसद बहुत बड़ी चीज़ होती है ना। कोई भी सेना जब लाख दो लाख आदमी की सेना मान लो कहीं गई तो इनके लिए रसद की व्यवस्था करना अपने आप में बहुत बड़ा काम होता है। राजस्व के स्रोत, अब प्राचीन भारत है तो कितना होगा, वन बाई सिक्स लिया जाएगा राजस्व, जितना कमाओगे उसमें से एक बटा छः राजस्व भर दो। गुप्तकाल में भू राजस्व से प्राप्त आमदनी का मुख्य स्रोत था, भू राजस्व ही होगा आमदनी का मुख्य स्रोत। भूमि पर सम्राट का स्वामित्व माना जाता था, वो भूमि से उत्पन्न उत्पादन के एक बटा छः भाग ले लेता था। इसलिए कालिदास ने सम्राट को षष्ठ मांस वृत्ति भी कहा है, मतलब एक बटा छः भाग लेने वाला। भाग भूमि उपज का एक बटा छः भाग होता था, भाग जिसको कहते हैं भोग। राजा को प्रतिदिन दैनिक वस्तु, फूल, सब्जी वगैरह दिया जाता था लोगों द्वारा। उद्रंग अस्थायी कृषकों पर लगाया जाने वाला भूमि कर था। ऊपरी कर अस्थायी कृषकों पर लगाया जाने वाला भूमि कर था। अस्थायी कर, कर, कृषकों पर अलग है और अस्थायी कृषकों पर अलग कर है। ओके, उद्रभंग है अस्थायी कृषकों पर और ऊपरी है अस्थायी किसानों पर। भूतोपरांत प्रत्यय विदेशी वस्तुओं का आयात पर कर लगाया जाता था, कस्टम ड्यूटी जिसको आजकल बोलते हैं। और शुल्क सीमा बिक्री की वस्तुओं आदि पर लगाने वाला कर था। किसान हिरण्य, हिरण्य का मतलब नगद होता है और मे यानी कि अन्न के रूप में, मान लो गेहूं तुम दे दो या गेहूं के बराबर में तुम पैसे दे दो, तो ये दोनों आप दे सकते थे। भूमि कर की अदायगी करते थे। कैश को क्या बोलते थे, हिरण्य। भूमि कर भोग का उल्लेख मनुस्मृति में और भेंट नामक कर का उल्लेख हर्षचरित में किया गया है। भूमि कर से जुड़े जुड़े अलग अलग अधिकारी हैं, इसको मत पढ़ना, इतने सारे नहीं याद रखने हैं। मंदिर और ब्राह्मणों को जो दान में दी जाती थी भूमि, उससे अग्रहार कहा जाता था उस भूमि को, और दान मुक्त होती थी ये। इस प्रकार की भूमि कर मुक्त होती थी, सॉरी कर मुक्त, तथा इसके ऊपर धारकों का पूर्ण नियंत्रण होता था, है ना। जिनको दान दिया जाता था उनका संपूर्ण रूप से इस पर नियंत्रण होता था और ये कर मुक्त भूमि होती थी। इसको क्या कहा जाता था बंधुओं, ये पूछा है अग्रहार। अग्रहार क्या कहलाता था, तो कर मुक्त भूमि को अग्रहार कहते थे। ब्राह्मणों को या मंदिरों को ये दान में दिया जाता था। बाद में क्या हुआ कि अधिकारियों को वेतन के बदले भूमि भी दी जाने लगी। ये सब पतन के कारण में आता है। गुप्तकालीन समाज क्या है, वर्ण व्यवस्था तो था ही, वही चार वर्ण तो रहेंगे ही। आगे क्या है कि फाहियान के वर्णन से ज्ञात होता है गुप्त काल में अस्पृश्य वर्ग था जिसे अत्यंज या चंडाल कहा जाता है। अस्पृश्य वर्ग की बात की थी फाहियान ने, आपको पता होगा, जो मांस मदिरा वगैरह खाते थे, शहर के बाहर इनको रहना होता था और छुआछूत का भी इस समय विकास हो गया था पूर्ण रूपेण। ह्वेनसांग ने शूद्रों को खेतीहर कृषक वर्ग के रूप में उल्लेखित किया है। इस काल में शूद्रों की आर्थिक दशा में तो सुधार हुआ। अब शूद्र सैनिक वृत्ति भी अपना सकते थे। शूद्रों को पहले सैनिक नहीं बनने दिया जाता था, अब वो सैनिक बन सकते थे। इसके अतिरिक्त शूद्रों को इस काल में रामायण महाभारत पढ़ने का भी अधिकार मिल गया था। चांडालों को चारों वर्णों में सबसे निम्न स्थान प्राप्त था और मछली मारने, शिकार करना, मांस बेचने का कार्य चांडाल लोग ही करते थे।
नई जातियों भूमि अनुदान की प्रथा के कारण कायस्थों का उदय हुआ। भूमि अनुदान की प्रथा के कारण भूमि अनुदान जब दिया गया तो कायस्थ नामक एक जाति का उदय हुआ। कायस्थों का सर्व से सबसे पहला उल्लेख कहाँ मिलता है? याज्ञवल्क्य स्मृति जो है, याज्ञवल्क्य द्वारा लिखी कानून की पुस्तक, उसमें मिलता है। इस काल में वर्ण व्यवस्था के आधार पर न्याय किया जाता था। वर्ण व्यवस्था के आधार पर न्याय चलता था। ब्राह्मणों को कम दंड मिलता था, शूद्रों को अधिक दंड मिलता था। मनुस्मृति के अनुसार चोरी करने पर ब्राह्मणों को सबसे अधिक दंड, शूद्रों को सबसे कम दंड दिया जाता था। सॉरी, यहाँ पर तो उल्टा लिखा है। जबकि हत्या के आरोप में शूद्र को सर्वाधिक दंड और ब्राह्मणों को कम दंड मिलता था। देखो, हत्या में ब्राह्मणों को कम दंड मिलता था, शूद्रों को अधिक मिलता था, लेकिन चोरी करने पर ब्राह्मणों को सबसे अधिक और शूद्रों को सबसे कम दंड मिलता था, ऐसा मनुस्मृति में कहा गया है। वस्तुतः ब्राह्मण मृत्यु दंड की सजा से मुक्त थे। स्त्रियों की स्थिति, गुप्त काल में स्त्रियों की दशा पहले की अपेक्षा गिरावट आ गई, बिल्कुल गिरावट आ गई। सती प्रथा का उल्लेख मिलता है हमें। आपसे पूछेगा क्वेश्चन कि गुप्त काल में स्त्रियों की व्यवस्था के बारे में, स्त्रियों की स्थिति के बारे में लिखिए, उसमें आपको बताना पड़ेगा कि एरन का अभिलेख हमें मिला है, जिसमें हमें मिलता है कि सती प्रथा शुरू हो गई थी। तो सती प्रथा यानी कि स्त्रियों की स्थिति गिर गई। गुप्त काल में और क्या सब शुरू हो गया? उपनयन संस्कार इनका बंद हो गया। जैसे आज कल उपनयन संस्कार लड़कों का होता है, उस समय लड़कियों का भी होता तो वो बंद हो गया। अल्पायु विवाह होना, पर्दा प्रथा, सती प्रथा का प्रचलन, ये सब शुरू हो गया। इस काल में देवदासी प्रथा, मंदिरों में जो महिलाएँ रखी जाती थी, कालिदास के ग्रंथ मेघदूत में उज्जैन के महाकाल मंदिर में देवदासी रखे जाने का उल्लेख मिलता है। देवता की दासी बनकर ये लोग रह जाते हैं। स्त्री शिक्षा का प्रचलन, अमर कोश की शिक्षिकाओं के लिए उपाध्याय, उपाध्यायी और आचार्य शब्द आए हैं, आचार्य शब्द आए हैं, मतलब ये स्त्रियाँ शिक्षा ग्रहण करती थी। अमरकोश नामक एक ग्रंथ है जिसमें बताया गया है, इनके लिए उपा, उपाधि दी गई है। कामसूत्र और मुद्रा राक्षस में गणिकाओं और वेश्याओं का वर्णन मिलता है। नारद और पराशर स्मृति में विधवा विवाह का समर्थन मिलता है। तो ये आपको पक्ष विपक्ष दोनों मिल गए इस समय स्त्रियों की स्थिति के बारे में। दासों की स्थिति, गुप्त काल में दास प्रथा प्रचलित थी। मनु स्मृति में सात प्रकार के तथा नारद स्मृति में पंद्रह प्रकार के दासों का उल्लेख मिलता है। स्मृति जब भी आए तो समझ जाना कानून की पुस्तक है वो। दास मुक्ति के अनुष्ठान का विधान भी सर्वप्रथम नारद ने ही दिया था। दास से आप मुक्त हो सकते हो, उसका भी विधान नारद ने ही दिया था, जो कि इस काल में दास प्रथा कमजोर होने का संकेत करता है। भूमि दान के कारण भूमि का विखंडन हुआ। जब भूमि का दान होगा तो क्या होगा, भूमि बंटने शुरू हो जाएंगे, है ना, जिससे दासों की उपयोगिता कम होने लग गई। गुप्तकालीन अर्थव्यवस्था कृषि था, और आपको पता ही है कि आर्थिक व्यवस्था का मुख्य आधार क्या था, कृषि और भूमि का उपज ही था। बृहद संहिता के अनुसार तीन फसलों की जानकारी थी। कृषि अधिकांशतः वर्षा पर ही निर्भर थी। अमरकोश में बारह प्रकार के भूमि का उल्लेख मिलता है। निर्वतन, कुल्यावाप, द्रोणावाप और अढ़ावाप भूमि माप का पैमाना था। कुल्यावाप और द्रोणामाप ये यूपीएससी 2020 का क्वेश्चन है, तो इसको आप लोग जरूर याद रखना।
भूमि के प्रकार क्या क्या थे? क्षेत्र खेती के लिए उपयुक्त भूमि, वास्तु वास करने वाली भूमि को कहा जाता था, जैसे आजकल रेसिडेंशियल एरिया होता है, एग्रीकल्चर लैंड होता है, उसी तरह खिल, जो भूमि जोती नहीं जाती उसको खिल कहा जाता था। अपरहत, बिना जोती गई जंगली भूमि को अपरहत कहा जाता था। गोचर, पशुओं के लिए चारा योग्य वाली भूमि को जो छोड़ दिया जाता था उसको गोचर कहा जाता था। सिंचाई का प्रबंध राज्य करता था, स्टेट यानी कि उस समय का साम्राज्य करता था। सिंचाई का सर्वोत्तम उदाहरण स्कंदगुप्त के जूनागढ़ अभिलेख से मिलता है, क्योंकि वहाँ पर सुदर्शन झील की बात आती है। वाणिज्य और व्यापार, वस्त्र उद्योग इस काल का सर्वप्रमुख उद्योग था। सबसे उद्योग में पहला कौन? तो वस्त्र उद्योग। कमाई में सबसे पहला कौन? तो कृषि। अमरकोश में कताई, बुनाई, हथकरघा आदि इत्यादि का संदर्भ आया है। इस काल में मिट्टी के बर्तन और मृण मूर्तियाँ बनाना, मृण मूर्तियाँ बनाना और पत्थर और धातु के सामान तैयार करने का उद्योग भी विकसित हुआ। महरौली का लौह स्तंभ गुप्तकालीन धातु निर्माण कला का सर्वोत्कृष्ट उदाहरण है। ऐसा उन्होंने धातु बनाया जो चौदह, पंद्रह, सोलह सौ साल के बाद भी वैसे ही का वैसे ही खड़ा है वो। शिल्पियों और एवं व्यवसायियों के निगम श्रेणी और संघ होते थे। इस काल में नालंदा, वैशाली आदि स्थानों से श्रेणियों, सार्थवाह और प्रथम कुलिकों आदि की मुद्राएँ मिली हैं। मंदसौर अभिलेख में पट्टावाई श्रेणी तथा इंदौर लेख में तैलिक श्रेणी का उल्लेख आया है। ये सब आपके मेंस में काम आएगा। मंदसौर अभिलेख जो है कुमार गुप्त का, यहाँ से पता चलता है कि रेशम बुनकरों के श्रेणी से एक भव्य मंदिर का निर्माण करवाया गया था। और वाणिज्य निकाय का उनके वास्तविक कार्य और स्वरूप के आधार पर विभाजन था। वाणिज्य को जो जैसे जो इंडस्ट्रियल जो होती है ना संगठन, उनके विभाजन की भी बात कर रहा है। श्रेणी कुलिक निगम, ये श्रेष्ठियों, शिल्पियों, श्रेणियों का केंद्रीय निगम या संघ था। पुग का मतलब क्या होता था? विभिन्न जातियों के व्यापारिक समूह। पुग ने पूछा है, यूपीएससी bpsc दोनों में पूछा गया है ये पुग। श्रेणी एक ही जाति के व्यापारियों का समूह होता था। निगम व्यापारियों की समिति को निगम कहा जाता था और इसका प्रधान श्रेष्ठी होता था। निगम का प्रधान कौन होता था? श्रेष्ठी होता था। ये क्या था? ये एक प्रकार का व्यापारिक ग्रुप था। ओके, अमरकोश के अनुसार निगम ऐसे व्यापारी का संगठन था जो एक ही नगर में रहते थे। एक ही नगर में रहने वाले व्यापारी एक अपना समिति बना लेते थे जिसको निगम कहा जाता था। इस काल तक रोमन व्यापार का पतन हो चुका था। रोम के व्यापार का पतन होगा तो भारत के व्यापार का भी पतन हो जाएगा, क्योंकि हम रोम को बहुत ज़्यादा निर्यात करते थे यहाँ से। ओके, और लेकिन दक्षिण पूर्व एशिया चीन के साथ व्यापार वृद्धि हुई। ताम्रलिप्ति पूर्वी भारत का, जबकि भृगुकच्छ भरौच पश्चिमी भारत का प्रमुख बंदरगाह था। पूर्वी भारत का यहाँ पर ताम्रलिप्ति था और भरौच गुजरात के पास पश्चिमी भारत में भरौच बंदरगाह था। इस काल में चीन से रेशम, चीनांसुक, इथोपिया से हाथी दांत और अरब, ईरान एवं बैक्टीरिया से घोड़ों का आयात किया जाता था। घोड़ों का आयात किया जाता था। मुद्राएं, गुप्त शासकों ने सर्वाधिक स्वर्ण मुद्राएँ चलाई थी, सबसे ज़्यादा, जिन्हें उनके अभिलेखों में दीनार कहा गया है। दीनार का मतलब क्या होता था? स्वर्ण मुद्राएं। सोने का सिक्का एक सौ चार, एक सौ चौवालीस ग्रेन का होता था। चांदी के सिक्कों का प्रयोग स्थानीय लेन देन में किया जाता था।
चांदी के सिक्के सर्वप्रथम चंद्रगुप्त द्वितीय ने शकों पर विजय के पश्चात आरंभ किए थे। शकों पर जब विजय हो गई तब शुरू किया था चंद्रगुप्त द्वितीय ने चांदी के सिक्के। बैकग्राउंड में थोड़ा सा आवाज़ आ रहा होगा, उसके लिए क्या कर सकते हैं, आज पूरे दिन इसी में निकल गया। फाहियान के अनुसार सामान्य लोग खरीद बिक्री के लिए कौड़ियों का प्रयोग करते थे। गुप्त शासकों ने सोने, चांदी, तांबे के सिक्के चलाए। गुप्तकालीन सर्वाधिक सिक्के बयाना से मिले हैं हमें। ओके, धार्मिक स्थिति क्या थी? तो मूल तौर से भगवान विष्णु की पूजा करते थे ये लोग, लेकिन इन्होंने किसी भी धर्म को इन्होंने सताया नहीं। ऐसा नहीं था कि किसी धर्म को लेकर असहिष्णु थे। गुप्त काल में वैष्णव धर्म संबंधी सबसे महत्वपूर्ण अवशेष देवघर का दशावतार मंदिर पंचायतन रचना शैली का मंदिर है। पंचायतन शैली अब क्या होता है भाई? तो पांच देवता होते हैं, एक बीच में मुख्य देवता होंगे और कोने पर उनके छोटे छोटे देवता होंगे। बीच में मुख्य देवता होंगे, बीच में शिव जी होंगे, को चारों कोने पर चार अलग अलग देवता होंगे। इसको पंचायतन शैली कहा जाता है। इस मंदिर में शेषनाग की सैया पर विश्राम करते हुए नारायण विष्णु को दिखाया गया है। इस काल में विष्णु के अतिरिक्त शिव, गंगा, यमुना, दुर्गा, सूर्य, नाग और यक्ष आदि देवताओं की उपासना होती थी। इस समय हिंदू धर्म के तीन महत्वपूर्ण पक्ष विकसित हुए। कौन कौन से पक्ष हैं हिंदू धर्म के? मूर्ति पूजा उपासना का केंद्र बन गया। मूर्ति पूजा जो हिंदू धर्म में प्रवेश कर रही है ना, वो गुप्त काल से ही आई। उससे पहले मूर्ति पूजा का इतना ज़्यादा प्रचलन नहीं था हिंदू धर्म में। यज्ञ का स्थान उपासना ने ले लिया। यज्ञ का स्थान किसने ले लिया? तो उपासना ने। वैष्णव तथा शैव धर्मों का समन्वय हो गया। वैष्णव और शैव धर्म का समन्वय किया गया। और जितने आप धर्म ग्रंथ पढ़ते हो, रामायण, महाभारत, पुराण, वेद, सब सबका संकलन इसी समय में हुआ है। उनको ग्रंथ के फॉर्म में इसी समय में लिखा गया है। हिंदू देवताओं देवताओं के अतिरिक्त जैन और बौद्ध अनुयायी भी देश में बड़ी संख्या में विद्यमान थे। बौद्ध और जैन धर्म का प्रचार प्रसार भी हुआ है। इस काल में महायान शाखा के अंतर्गत बोधिसत्व की प्रतिमाएं बनाई जाने लगी। महात्मा बुद्ध की प्रतिमाएं बनने लग गई थी पहले से, और भी बनने लग गई। प्राचीन काल में विभिन्न प्रकार के मत मतांतर और दृष्टिकोण प्रचलित थे, परंतु गुप्त काल से चलकर षड दर्शन के रूप में स्थापित हो गए। गुप्तकालीन साहित्य और कला को कंप्लीट करते हैं आज, उसके बाद छोड़ देंगे, उसके बाद नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे, ज़्यादा वीडियो लंबा हो जाएगा। गुप्त काल कला और साहित्य की दृष्टि से स्वर्ण काल था। इस काल में स्थापत्य कला, मूर्तिकला और चित्रकला के साथ साथ अन्य विविध कलाओं का भी उत्थान हुआ। गुप्तकालीन कला की विशेषताएं निम्न हैं। प्रथम बार संरचनात्मक मंदिर का निर्माण हुआ। मंदिर पहली बार इसी समय में बना है, मैंने पहले ही बताया था आपको। विदेशी प्रभाव से मुक्ति, यानी कि देसी स्वरूप में आपको सब कुछ मिलेगा। कुषाण आदि पूर्वकालीन नग्नता का लोप हो जाता है। इस समय देवी देवताओं को फिर कपड़ा पहनाया जाता है। उससे पहले मूर्तियां जो आपको नग्न मिलेंगी। ओके, धर्म कला के अनुगामियों के रूप में, ओके, कला के अनुगामी जो धर्म जो था वो कला के अनुगामी के रूप में काम कर रहा था। पाषाण का अत्यधिक प्रयोग हुआ, साथ ही ईंटों का भी प्रयोग हुआ है, पत्थर और ईंट का। स्थापत्य कला क्या है कि गुप्त काल में ही मंदिर निर्माण कला का जन्म हुआ। देवघर का दशावतार मंदिर वैष्णव मंदिर भारतीय मंदिर निर्माण में शिखर का संभवतः पहला उदाहरण है। ये कई बार पूछा है कि दशावतार मंदिर में ही पहली बार हमें छोटा सा ही लेकिन शिखर दिखता है, इसको जरूर याद रखना। दशावतार मंदिर में गुप्त समय में ही बना है ये।
गुप्तकालीन गुहा मंदिरों में ब्राह्मण गुहा मंदिर, बौद्ध गुहा मंदिर, गुफा मंदिर बोलते हैं। गुहा का मतलब, गुफा का मतलब क्या, गुहा का मतलब क्या होता है? गुफा। ब्राह्मण गुफा मंदिर का सर्वश्रेष्ठ उदाहरण उदयगिरी का मंदिर है। इसमें विष्णु के वाराह अवतार की विशाल मूर्ति स्थापित की गई। जो दशावतार का कॉन्सेप्ट भी है वो भी इसी समय से और ज़्यादा प्रचलित हो गया। मूर्तिकला और चित्रकला, मथुरा, सारनाथ, पाटलिपुत्रा से बहुत सारी मूर्तियाँ मिली हैं जिसमें बुद्ध भगवान, विष्णु भगवान सबके हैं। तिगवा का विष्णु मंदिर है, कहाँ ये? जबलपुर मध्य प्रदेश में है। भूमरा का शिव मंदिर, ये भी मध्य प्रदेश में है। नचना कुठारा का पार्वती मंदिर पन्ना मध्य प्रदेश में है। देवगढ़ का दशावतार मंदिर, ये देवगढ़ झांसी के पास उत्तर प्रदेश में है। भीतर गांव का मंदिर कानपुर उत्तर प्रदेश में। ये सब भारत के सबसे प्राचीन मंदिर है। इससे प्राचीन मंदिर पूरे भारतवर्ष में कहीं भी नहीं है। गुप्त काल के चित्रों के अवशेषों को बाघ, अजंता और बादामी की गुफाओं में देखा जा सकता है। बहुत सुंदर सुंदर चित्र हैं, आज भी उनके रंग वैसे ही खूबसूरत दिखते हैं। अजंता के उनतीस गुफाओं में से गुफा संख्या सोलह, सत्रह, उन्नीस गुप्तकालीन है। ये गुफा संख्या भी एक बार bpsc ने उसका सर घुमा था तो उसने पूछा था कि अजंता गुफाओं में कितने नंबर की गुफाएं गुप्तकालीन है, तो सोलह, सत्रह और उन्नीस। अजंता गुफाएं बौद्ध धर्म से संबंधित है, जिसमें बोधिसत्व पद्म पानी का चित्रांकन किया गया है। और एलोरा में बौद्ध, जैन और हिंदू धर्म तीनों का है, लेकिन अजंता में सिर्फ और सिर्फ बौद्ध धर्म का है। शिक्षा और साहित्य, गुप्त काल में पाटलिपुत्र, वल्लभी, उज्जैन, काशी, मथुरा शिक्षा के प्रमुख केंद्र थे। नालंदा भी आगे चलकर विश्व विश्वविद्यालय बना था, पता ही आपको वो तो कुमारगुप्त ने बनाया था। गुप्त काल की प्रमुख रचनाएं ऋतु संहार कालिदास जी ने लिखा है, मेघदूतम कालिदास जी ने लिखा है, बहुत बार पूछा है, हर साल ही पूछा, इस बार ही पूछा था। कुमार संभवम कालिदासी, रघुवंश कालिदासी, मालविका अग्निमित्र ये भी कालिदास ने ही लिखा है, अभिज्ञान शकुंतलम कालिदास ने ही लिखा है, विक्रमोर्वशीयम सारी ये सब कालिदास ने लिखा है। मुद्रा राक्षस विशाखदत्त, देवी चंद्रगुप्तम विशाखदत्त, बृहत संहिता वाराह मिहिर, ज्योतिष का बुक है ये, और पंच सिद्धांतिका वाराह मिहिर, ब्रह्म सिद्धांत ब्रह्मगुप्त ने लिखा है, गणित की पुस्तक है ये। आर्यभट्टियम आर्यभट्ट जी ने लिखा है। सूर्य सिद्धांत ये क्यों कौन लिखेंगे? आर्यभट्ट जी। न्याय न्यायावतार सिद्धसेन जी ने लिखा है। पंचतंत्र विष्णु शर्मा जी ने लिखा है। ये सबसे ज़्यादा भाषाओं में अनुवाद होने वाला बुक में से एक है पंचतंत्र, दुनिया की सबसे फेमस बुक। नीतिसार कामंदक ने लिखा है। मृच्छकटिकम किसकी रचना है? शूद्रक की, बहुत बार पूछा है bpsc ने। योगाचार असंग ने लिखा है। गुप्त काल में सबसे अधिक प्रसिद्ध गणित और ज्योतिषी, गणित और ज्योतिषी के क्षेत्र में हुआ, ये सबको पता है। आर्यभट्ट जी ने और ब्रह्मगुप्त वगैरह के सिद्धांत आए। आर्यभट्ट द्वारा वर्गमूल घनमूल निकालने की वृद्धि और साइन का सिद्धांत दिया गया था। साइन कॉस जो आप पढ़ते हो उन सब का सिद्धांत पहले ही दे दिया था आर्यभट्ट जी ने। ट्रिगोनोमेट्री, ब्रह्मगुप्त ने चक्रीय चतुर्भुज के क्षेत्रफल, विकर्णों की लंबाई ज्ञात करना, शून्य के प्रयोग के नियम और द्विघातीय समीकरण को हल करना, वो जो होता है quadratic equation A x square plus B x plus C जो होता है उसकी बात कर रहा है, है ना, तो वो सब भी इसी समय सॉल्व हो गए थे। चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के दरबार में आयुर्वेद का विज्ञान और चिकित्सा के धन्वंतरी रहते थे।
आयुर्वेद के विज्ञान और चिकित्सा के जो थे डॉक्टर धन्वंतरी रहते। इस काल में उन्होंने आयुर्वेद ग्रंथ की रचना भी की धन्वंतरी ने। सुश्रुत को शल्य चिकित्सा का पितामह कहा जाता है। उन्होंने शल्य चिकित्सा को उपचार के कलाओं में सर्वोत्तम माना। उन्होंने अपने प्रसिद्ध ग्रंथ सुश्रुत संहिता में 125 प्रकार के ऑपरेशन सर्जरी का जिक्र किया है। उन्होंने शल्य उपकरण भी दिए हैं उन्होंने बहुत सारे, 125 प्रकार के शल्य उपकरण और बहुत सारे उन्होंने शल्य चिकित्सा की विधि को भी उस समय बताया था। नागार्जुन रसायन विज्ञान के ज्ञाता थे। वाग्भट ने अष्टांग हृदय नामक आयुर्वेद ग्रंथ की रचना की है। वाराहमिहिर ने ज्योतिषी से महत्वपूर्ण सिद्धांत प्रतिपादित किए। उन्होंने पंच सिद्धांतिका नामक ज्योतिषी ग्रंथ की रचना की है। पुराणों का जो वर्तमान स्वरूप आज देखने को मिलता है उसकी रचना गुप्त काल में ही हुई है और इस काल में अनेक स्मृतियाँ लिखी गई। नारद, पराशर, बृहस्पति, कात्यायन स्मृतियाँ इत्यादि की रचना हुई। तो अगले लेक्चर में हम लोग गुप्तोत्तर काल और पूर्व मध्यकाल को ख़त्म करेंगे, ओके। और इसके बाद जो कुछ भी बढ़ जाएगा उसको सबको अगले लेक्चर में कर दूंगा। वैसे Ancient History कंप्लीट हो गया है आज, ओके। इससे ज़्यादा आगे का लेक्चर शॉर्ट ही होगा, छोटा सा ही होगा। कंप्लीट हो गया Ancient History आज। दृष्टि ias के Bihar समग्र से, Kbc nano से हमने पहले ही Ancient History कंप्लीट कर लिया, उसको जाके देख लेना। वीडियो कैसा लगा जरूर बताना, okay. Thank you so much.